घर के नौकर को बंधक बनाकर चोरी, डिलीवरी बॉय बनकर आए चोर, घर वालों को नौकर पर शक। जी हां, दिल्ली के शक्तिनगर इलाके में चोरी की वारदात हुई, जहां चोरों ने पहले घर के नौकर को बंधक बनाया और फिर चोरी की वारदात को अंजाम दिया। हालांकि घर के लोगों को इस चोरी में नौकर पर शक है।
तो उस समय घर पे कोई भी नहीं था, मैं अपने ऑफिस में था, मेरी वाइफ भी वर्किंग वो भी ऑफिस पे थी और मेरी मदर कुछ ऐसे घर का सामान वामान लेने के लिए आधे पौने घंटे के लिए, एक घंटे के लिए नीचे गई थी। तो ढाई बजे के करीब एज़ पर हमारा जो सर्वेंट है उसने यही बोला कि भाई वो लोग आए हैं और मुझे हमारे डोर से उसने उन्होंने गन दिखाई है और वो बोले हैं कि अब तू हिलेगा तो देखो शूट कर देंगे गन पॉइंट पे। और गन पॉइंट पे करके उसने कुंडी खोल दी एस वो निकाल के। उसके बाद वो कह रहा है कि मुझे बांध दिया गया और मुझे सब कमरों में मुझे लेकर गए हैं कि बता कौन कमरे में, क्योंकि वो हमारे साथ तीन साल से था तो उसको थोड़ी बहुत नॉलेज थी कि भाई कहाँ कहाँ सामान रखा गया है। तो उसने सारा इन्फॉर्मेशन बताई कि यहाँ पे ये हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है। तो आधे पंद्रह पंद्रह बीस मिनट के अंदर वो पूरी रॉबरी करके चले गए। लेकिन हमारा डाउट जा रहा है कि हमारा सर्वेंट इसके अंदर इन्वॉल्व हो सकता है, क्योंकि बहुत ही क्लीन था। अगर सर किसी के घर में चोरी होती है तो वो ये थोड़ा था कि ये अलमारी खोलेगा दूसरी अलमारी नहीं खोलेगा या तीसरी नहीं खोलेगा। एक हमारा रूम है उसको उन्होंने टच भी नहीं करा है, जो कि हमें भी पता है कि उसके अंदर कुछ नहीं है। तो उन्होंने एक मेन अलमारी को ब्रेक करा है, उसके अंदर से उन्होंने दूसरी अलमारी की जो चाबी निकाली है, उस अलमारी को खोला है, उसके अंदर सारा सामान निकाला है, उसमें कैश था हमारा, हमारी ज्वेलरी थी। उसके बाद हमारे रूम पर्सनल रूम में भी गए हैं, जो मेरा मेरी वाइफ का रूम है, उसमें उन्होंने वॉचेस निकाली हैं, उसकी अलमीरा को भी ब्रेक इन करा है, उसके अंदर से भी थोड़ा बहुत कैश था, थोड़ी बहुत उनकी ज्वेलरी थी। तो वो सब निकाल के वो पंद्रह बीस मिनट के अंदर वो करके अपना काम करके चले गए।
कितने लोग थे?
सर वो दो लोग थे जो हमने सीसीटीवी फुटेज में भी देखा है कि दोनों हेलमेट पहन कर आए हुए हैं और वो आए हैं ऊपर चढ़े हैं और जब जाते टाइम पे उन्होंने जोमेटो की टी शर्ट पहन के वो लोग नीचे करके निकल गए बीस पच्चीस मिनट के अंदर अंदर। और वो पूरा हमारा आया कि हमारे एरिया का आगे नागिया पार्क सर्कल पे जाके वो लोग मिले हैं, मतलब एक बंदा पैदल भागा है उनमें से और एक बंदा वो स्विगी वाली टी शर्ट पहन के वो बाइक लेके भागा है। उनकी बाइक भी जो थी नई बाइक थी, उसका कोई नंबर प्लेट नहीं था। तो पुलिस तो अभी अपनी कार्रवाई कर रही है।
अप्रोक्स कितना का लॉस हुआ, कितना सामान गया होगा?
सर सब कुछ मिला लेंगे तो सर साठ पैंसठ लाख के बीच में इतना हमको अंदाज़न अमाउंट है। बाकी ये थोड़ा ज़्यादा भी हो सकता है, लेकिन जो हमने अब तक जितना हमने कर कैलकुलेट करा है, बाकी अब हम भी इतने ज़्यादा शौक में कि हम पूरा हिसाब लगा नहीं पा रहे हैं अब तक, लेकिन हाँ, इतना एस्टिमेट तो है जी कि साठ पैंसठ के बीच में, जिसमें से चार से पाँच लाख रुपए कैश था और बाकी मेरी वाइफ की ज्वेलरी थी, मेरी सिस्टर की ज्वेलरी थी, मेरी मदर की ज्वेलरी थी, क्योंकि हमारे घर में दो महीने पहले एक मैरिज थी, तो हम लोगों ने सारी ज्वेलरी रखी हुई थी कि मैरिज होगी और अब just after marriage my father got expired तो सारा सामान घर पर ही था, वरना हम लोग इतना सामान घर पे नहीं रखते, उसको बैंक के लॉकर्स में ही रखते हैं। लेकिन क्योंकि ऐसा कुछ सिनेरियो हो गया कि हम लोग बैंक जा ही नहीं पाए क्योंकि मेरे फादर एक्सपायर हो गए थे बीस दिन पहले तो अब ये और जैसे चोरी हुई है तो हमें पूरा है कि कोई इंसाइडर इसके अंदर इन्वॉल्व है।
बताया जा रहा है 60 से पैंसठ लाख की ज्वेलरी लेकर चोर फरार हुए हैं। वहीं घर के लोगों को नौकर पर शक है।
एक घंटे के लिए बाज़ार गई थी और मेरा बेटा फैक्ट्री और मेरी बहू शॉप पे।
जी।
तो मैं जैसे ही आई हूँ नीचे से मैंने उसको सामान बजाने के लिए बेल बजाई थी, लेकिन उसने नहीं खोला। मैंने दो तीन बार ही बोला, बेल बजाई, लेकिन उसने कोई रिस्पॉन्स नहीं दिया। मैंने फ़ोन भी करा तो उसने फ़ोन भी नहीं उठाया। तो मुझे कोई डाउट सा हुआ तो मैंने किसी को बोला कि मेरे साथ ऊपर चलो, हम सामान दरवाज़ा खोल के देखते हैं। लेकिन खोलने से पहले उसने बालकनी में से कुछ इशारा सा करा कि मैं बंधा हुआ हूँ या कुछ अजीब सा उसने ऐसा कोई दिया हमें साइन। तो फिर मैंने नीचे गली में खड़े होकर शोर मचाया, बहुत लोग सारे इकट्ठे हो गए। फिर एक हमारे किसी पड़ोसी ने पुलिस को कॉल करा। पुलिस के आने तक हम लोग सब नीचे ही खड़े रहे, हम ऊपर नहीं चढ़े। फिर जब पुलिस आई है, वो अंदर गई है, फिर उसके बाद हम सब ऊपर चढ़े हैं। सारे हमारे कॉलोनी के बीस पच्चीस लोग सब एक साथ इकट्ठे हो गए, सारी पुलिस भी आ गई। फिर उन्होंने देखा, उसने तब यही बोला कि मेरे को गन शॉट दिखाकर, मैंने कहा तेरे को गन शॉट दिखाई तो तू अंदर से बंद कर सकता था दरवाज़ा, तूने दरवाज़ा क्यों खोला, ऐसे वो तुझे नहीं मार सकते थे। बट उसने यही बोला आंटी मैं बहुत घबरा गया था एकदम से, मुझे जैसे उन्होंने गन शॉट दिखाई तो मैंने खोल दी कुंडी। अब ये भगवान जाने कि उसने अब अपने आप से करा या उसको दिखाया, लेकिन जो सारी थ्योरी है वो यही बता रही है कि ये इन्वॉल्व है। तो इस तरह से इसने हमारा सारा, हमारे प्यार का, एक रिश्ते का, एक वफादारी का उसने हमारा एक ये बहुत ज़बरदस्त धोखा दिया हम लोगों को। मतलब वो मेरे बच्चों की तरह था, उसने मेरे हस्बैंड की इतनी सेवा करी है, दिन रात उनको नहलाना, उनके साथ उनको घुटना, उनकी सेवा करना, तो मुझे कभी भी नहीं लगा था कि ये लड़का इस तरह से निकलेगा, लेकिन एक्चुअली ये हुआ। और वही साठ पैंसठ लाख के करीब ज्वेलरी जो गई है, अब उसको क्या बोलूँ, विश्वास तोड़ा है उस लड़के ने बहुत ज़बरदस्त। इससे आगे मैं क्या बोलूँ कि सभी बहुत शौक में, और मैं तो बिल्कुल शौक में थी जब मैं ऊपर आई तो मैंने रोते हुए अपने बच्चों को फ़ोन करा कि घर आओ देखो क्या हो गया है। तो मेरे को तो एक डेढ़ घंटे तक तो मुझे ये समझ में नहीं आया कि ये हुआ क्या है। कभी मुझे लग रहा था कि वो इनोसेंट तो नहीं है, उसको पुलिस पकड़ के लेके जा रही है, लेकिन बाद में जब सारी क्वेरी हुई तो लगा कि वो ही इन्वॉल्व है और उसी ने ये सब की इन्फॉर्मेशन दी है। अदरवाइज़ कोई इस तरह से घर पर आकर नहीं कर सकता हिम्मत। घर की चाबियाँ पता होना, घर पे ये पता होना इस अलमारी में ये है, ये कोई भी घर का बंदा ही करेगा, अदरवाइज इट्स नॉट पॉसिबल.
फिलहाल पुलिस ने इस मामले में केस दर्ज कर लिया है। वहीं घर के नौकर को गिरफ्तार कर पूछताछ की जा रही है और आगे की वैधानिक कार्रवाई जारी है। Navodaya times के लिए करुणा ठाकुर के साथ आनंद कुमार की रिपोर्ट, दिल्ली।